Samar experiment.
Friends आज इस video में सिंपल toy car जो कि बच्चों खेलने की कार होती है, हम उसे Electric car में convert karenge. और यकीन माने मेरे दोस्त, काफ़ी कॉस्टली पड़ते हैं अगर आप मार्केट से लाओगे परचेज करके Electric car, तो क्यों ना आप काफ़ी सस्ते रेट में से घर पे बना लें। फ्रेंड्स प्लीज़ अपनी आंखें बंद कर लीजिए, खतरनाक मंजर शायद आप देख नहीं पाओगे। तो मैं पजामा हटाना भूल गया, सॉरी इसके लिए, तो मैं इसे हटा देता हूँ। हाँ अब ठीक है। आप भी कहोगे समर तो क्या क्या दिखाएगा मैं। फ्रेंड्स यही था आखिरी, मतलब वादा नहीं कर सकता। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसे टेस्ट करके देख लेते हैं बच्चे तो आखिर चलाते किस तरीके से हैं। तो देख सकते हैं सबसे पहले मुझे प्रॉब्लम यहाँ पर आई और यकीन मानिए जब मैं इसे चलाया तो मुझे लगा फ्रेंड्स बच्चे कार नहीं चलाते, बच्चे रिक्शा चलाते हैं, बेचारे से खचेड़ते फिरते हैं, मुझसे उनका दर्द देखा नहीं जाता। तो पहले मैं इसे वॉश कर लेता हूँ। फ्रेंड्स आप घर पर बैठे बैठे बोर हो गए, चलिए मैं आपको एक इंटरेस्टिंग ऐप के बारे में बता देता हूँ।
हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप? दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम जानते हैं हुप मैसेंजर के बारे में। दोस्तों हुप मैसेंजर एक मैसेंजर है जिसमें आप चैटिंग कर सकते हैं और क्रिएट चैनल कर सकते हैं, जिसमें आप दूसरों को भी इन्वाइट कर सकते हैं। दोस्तों सिंपली हमने Samar Experiment भी इस पर बना लिया है। दोस्तों आपका कुछ भी क्वेश्चन हो, कुछ भी मैसेज हो, आप इस ऐप को इंस्टॉल कर कर हमें मैसेज कर सकते हो, आपको रिप्लाई जल्द से जल्द देने की कोशिश करेंगे। दोस्तों इसमें सेटिंग्स दी हुई है, सेटिंग्स जो सब में होती है नॉर्मली, इसमें आप इनवाइट कर सकते हो दूसरे पीपल्स को, अपने बारे में बता सकते हो कि हम इसे यूज़ कर रहे हैं। इसमें आप चैनल्स क्रिएट कर सकते हो। दोस्तों जैसे हमने Samar Experiment किया था ऐसे ही। तो अब मान लीजिए हमने जैसे फ़नी सर्च करा, तो फ़नी में जितनी भी चीज़ें थी, अब जैसे ग्रुप, ये कुछ ग्रुप बनाए हुए हैं फ़नी में, तो ये फ़नी के ग्रुप आ चुके हैं, इसे हम ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों एप्लीकेशन तो काफ़ी अच्छी है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और सभी इस पर आ गए तो और भी अच्छा होगा। तो दोस्तों जुड़िए रहिए Samar Experiment के साथ।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Samar, Samar Experiment YouTube channel में आपका स्वागत है। तो मेरे दोस्त मैं एक बार फिर आ गया हूँ नए आइडिया के साथ, एक नई video के साथ। तो फ्रेंड्स सबसे पहले अपने स्टूडियो में एक धन्य को लेकर आ गया हूं और आप देख सकते हो फिलहाल लॉकडाउन में भी ये दोनों पहिए कितने मजे से घूम रहे हैं, तो हम इनका घूमना बंद कर देते हैं। तो सबसे पहले मैं इनको निकाल लेता हूं। आपको काफ़ी प्रॉब्लम आएगी इसे बनाने में, यकीन मानिए जैसे मुझे प्रॉब्लम आई, वो प्रॉब्लम क्या क्या होंगी मैं आपको बता दूंगा। आपको वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखनी है। तो सबसे पहले निकाल लेता हूँ, निकालना बहुत ईजी है। और फ्रेंड्स जितने भी इसके पार्ट हैं आपको बहुत अच्छे से रखने हैं और इस तरह से देख सकते हो बहुत ईजिली निकल जाते हैं। तो दोनों पहिए बिल्कुल फ्री हैं, शाफ्ट से बिल्कुल हट कर, जो कि इसमें एक्सल कह सकते हो, शाफ्ट कह सकते हो। तो देख सकते इसका वॉशर है और इसका वॉल है। दोस्तों सबसे पहले जो हमारी शाफ्ट पे काफ़ी रस्ट यानी कि जंग लगा हुआ है, हम इसे हटा लेते हैं सैंड पेपर की हेल्प से। यानी कि कुल मिला के कहा जाए तो फ्रेंड इसे चिकनी चमेली बना लेना है जो कि साफ सुथरी लगे। तो देख सकते हो फिलहाल हमारे शाफ्ट पे जो हमारा व्हील है, पहिया है, बहुत अच्छी तरह से रन कर रहा है। ये रन नहीं करना चाहिए, हमें इसे यहीं जैम करना है। तो जैम करने के लिए फ्रेंड्स जो कि इंस्टेंट ग्लू या सुपर ग्लू होती है उसका आपको यूज़ करना है। तो देख सकते हो बहुत अच्छी तरह जाम हो चुका है। इसी तरीके से हमें दोनों जो पहिए हैं फ्रेंड, दोनों जो व्हील हैं वो अच्छी तरह से जाम कर लेना है, हमें एक्सल के साथ ही चलने चाहिए। अब यहाँ पर मैं एक गियर ले लूँगा। फ्रेंड्स गियर में प्लास्टिक कलर से spur gear कहते हैं और ये बहुत चीप मिल जाता है। अगर आपको एल्यूमिनियम के मिल जाए तो अच्छी बात है, वरना प्लास्टिक के बच्चों के लिए इनफ है कि इतना वेट बच्चों के अंदर नहीं होता।
पंद्रह बीस किलो के अप्रॉक्स वेट आसानी से ले जाएगा। और मैं इसे शाफ्ट में डाल लेता हूँ अच्छी तरीके से। और अभी फिलहाल ये लूज़ है, हमें इसको भी टाइट करना है। तो सबसे पहले मैं गियर निकाल लेता हूँ, उसके अंदर मेजर कर लेता हूँ, उसके अंदर मार्किंग कर लेता हूँ कितना मुझे कट करना है। तो यहाँ की फ्रेंड्स शाफ्ट लगी है, शाफ्ट के अंदर में इसे रोकना है और इस तरह से मैंने मार्किंग कर ली है। अब इसे कट करना बहुत ईजी है। सबसे पहले ड्रिल मशीन से मैं होल कर लेता हूँ, क्योंकि इसके अंदर मुझे जो सा है हेक्सा उसे चलानी है। तो सबसे पहले जो गियर है, गियर का मेजर कर लीजिए कितना बड़ा आपका गियर है, उसके हिसाब से आपको कट कर लेना है। अब जितना बड़ा फ्रेंड्स आप इसे गियर यूज़ करोगे उतने हिसाब से कट कर लीजिए। बहुत आसानी से प्लास्टिक कट जाती है। अगर आपसे इससे तरीके से ना कटे तो आप किसी चाकू से गर्म करके आयरन से इसे कट कर सकते हो। तो देख सकते हो ये जो एरिया मैं कट कर रहा हूँ फिलहाल, तो मैं आपको थोड़ा पास से दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स जो साइड के एरिया मैंने कट किया है, क्योंकि गियर का बीच का जो हिस्सा काफ़ी बड़ा होता है और हमारा जो स्क्रू इसमें लगा हुआ है वो भी अच्छी तरह शाफ्ट के साथ रन कर सके। तो देख सकते हो यहाँ पर मैं थोड़ा ल्यूब्रिकेंट लगा देता हूँ, थोड़ा ग्रीस लगा रहा हूँ, जिससे हमारा जो पहिया अच्छी तरह से रन कर सके। थोड़ी सी फ्रिक्शन जिसे हम घर्षण कहते हैं वो ना हो और हमारा जो पहिया वो अच्छी तरह से फ्री होकर घूम सके। तो यहाँ पर मैं लगाता हूँ, साथ में इसके गियर भी लगा देता हूँ। तो फ्रेंड्स गियर से क्या होगा, आपके जो मोटर है उस पर दबाव नहीं पड़ेगा। दूसरा ये फायदा होगा फ्रेंड्स, टॉर्क बढ़ जाएगा, जो आरपीएम है वो कम हो जाएगा और बच्चों को ज़्यादा आरपीएम की गाड़ी नहीं चाहिए, एक्सीडेंट होने का खतरा रहता है, तो कम आरपीएम में ठीक रहता है। तो दोनों जगह में लुब्रिकेंट लगा दिया है, कोई भी आप ग्रीस कोई भी ऑयल आप जरूर लगाएं, जिससे हमारा पहिया थोड़ा रन आसानी से है, यानी आसानी से वो घूम सके। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स दोनों पहिए मैंने लगा दिए हैं। अभी फिलहाल हमारा जो गियर है वो भी अच्छी तरह अभी फ्री है और जो हमारा ये वाला पहिया है व्हील है ये भी फ्री है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स दोनों मैंने पहिए अच्छी तरह चिपका दिए हैं, लेकिन अभी हमारा गियर जो है ये गियर अभी हमारा फ्री है, अभी अच्छी तरह से हमने इसे फिक्स नहीं किया है। तो फिक्स करना काफ़ी ईजी है, क्योंकि इस पर पहले फ्रेंड स्क्रू दिया हुआ है, तो स्क्रू आप इसे टाइट कर दोगे, उसके ऊपर इस पर स्टेट ग्लू लगा दोगे, एल टाइट होती है उस पर लगा दोगे, लेकिन इससे भी काम नहीं चलने वाला मेरे दोस्त, क्योंकि हमारा जो गियर है उस पर स्क्रू इतना टाइट नहीं होता कि वो शाफ्ट पर रुक सके अच्छी तरीके से। तो आपको करना क्या है, आप शाफ्ट के आर पर एक होल कर दीजिए और वहाँ पर नट बोल्ट लगा दीजिए गियर के अंदर। तो इससे फ्रेंड्स क्या होगा कि आपका गियर अच्छी तरह से रुक पाएगा, हमारी शाफ्ट जो है वो अच्छी तरह से रन कर पाएगी गियर के साथ। तो देख सकते हैं तीनों मैंने यहाँ पर होल्ड कर, तीनों मैंने जैम कर दी हैं और अब अच्छी तरह से फ्रेंड तीनों एक साथ यहाँ रन कर रहे हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं दो मोटर यूज़ करूँगा जो कि 9 वोल्ट से लेकर 24 वोल्ट तक वर्क करते हैं। सात सौ पिछहत्तर Dc motor इनका नाम है, जो कि इनका नंबर है। और यहाँ पर मैं आपको दो तरह के मोटर दिखा रहा हूँ, दोनों मोटर अलग अलग है, लेकिन फ्रेंड्स हैं दोनों सात सौ पिछहत्तर Dc motor ही। तो इसकी सिंगल शाफ्ट है, आप देख सकते हो, इनकी दोनों की यानी कि डबल शाफ्ट के हैं। जो डबल शाफ्ट के होते हैं फ्रेंड उन पर दोनों पर शाफ्ट थोड़ी थोड़ी कम होती है आगे पीछे, लेकिन सिंगल शाफ्ट को तो शाफ्ट काफ़ी बड़ी होती है। तो फिलहाल यहाँ पर मुझे सिंगल शाफ्ट के दो मोटर मैंने ले लिए हैं और छोटे गियर ले लिए हैं। अब यहाँ पर आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो दोनों जो गियर हैं इनका जो होल है वो काफ़ी बड़ा है, हमारे यानी जो शाफ्ट हमारे मोटर की ये काफ़ी पतली है, कम है, थिन है, लेकिन हमारा जो गियर है वो काफ़ी लूज़ है, यानी कि इसका होल काफ़ी बड़ा है, approx पाँच एम एम इसका होल होता है। जो हमारी मोटर है वो साढ़े तीन या चार एम एम का approx उसका होल होता है। तो लेकिन फ्रेंड जो हमारी बड़ी शाफ्ट है उस पर अच्छी तरह से आती है, क्योंकि हमारी जो बड़ी शाफ्ट है वो पाँच एम एम की approx होती है, लेकिन जो हमारी मोटर होती है उसके शाफ्ट काफ़ी कम होती है। तो फ्रेंड यहाँ पर हमें एक जुगाड़ लगाना पड़ेगा, क्योंकि हम इंडियन हैं, इस बात का हमें बहुत बड़ा गर्व भी है कि फ्रेंड्स हम इंडियन हैं। तो यहाँ पर चलिए हम थोड़ा जुगाड़ कर लेते हैं। ये मेडिकल टेप है जिसे पेपर टेप भी आप कहते हैं, तो इसकी शाफ्ट में लगा देता हूँ। अब कहोगे समझ यार रुकेगी कैसे? तो मेरे दोस्त मेरे भाई वीडियो देखते रहिए, मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। तो सबसे पहले आपको इतनी पेपर लगा लेना है कि जिससे फ्रेंड्स हमारा जो गियर है वो अच्छी तरह से इस पर फिक्स हो जाए। अब आप देख सकते हो ये फिक्स हो चुका है, ठीक है। अब मैं इसे निकाल लेता हूँ यहाँ पर। और यहाँ पर फ्रेंड्स जो इंस्टेंट ग्लू होती है जिसे आप सुपर ग्लू कहते हैं वो मैं इस पर लगा दूंगा। तो सुपर ग्लू क्या काम करेगी फ्रेंड्स, सुपर ग्लू करेगी इसे टाइट बना देगी, ठीक है। ये अच्छी तरह से प्लास्टिक टाइट को पकड़ देगी, अब ये बिल्कुल लूज नहीं होने वाला। और दोनों मोटर मैंने सेम वर्क करके दोनों पर गियर अच्छी तरह से लगा दिया है, जिससे फ्रेंड्स हमारा मोटर वर्क करने लगेंगे। अब आप देख सकते हो यहाँ पर मैं इस तरह से गियर पर लगा दूंगा। आप कहोगे यार अब यहाँ भी आपको फ्रेंड्स एक प्रॉब्लम आने वाली है जो कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो देख सकते हो ये तो अच्छी तरह से वर्क कर रहा है यहाँ पर, इसे अभी आपको रोकना है। अब रोको किस तरीके से है, ठीक है। तो दो मोटर आप ऐसा लगा भी दोगे, लेकिन अब इसे आपको रोकना है क्योंकि प्लास्टिक काफ़ी हल्की प्लास्टिक है। और फ्रेंड्स इसे रोकने के लिए जो कि हमारा स्टैंड होता है यहाँ पर ये वर्क नहीं करने वाले, ये उखड़ फेंकेंगे। यहाँ यकीन माने फ्रेंड्स ये नहीं काम करने वाले यहाँ पर, क्योंकि प्लास्टिक है और ये इतने पर हमारा पूरा मोटर यानी कि जो गियर के साथ है वो वर्क नहीं करेगा और यहाँ से निकल जाएगा। तो उसके लिए फ्रेंड्स मैंने एक दूसरा जुगाड़ निकाला है। मेरा एक दोस्त है जिसका मेडिकल स्टोर है और मुझे जालिम लोशन के डब्बे लाकर देता रहता है, बहुत सारे डब्बे पर इकट्ठे हो रहे हैं। वो कहता है समर आप अपने काम में ले लेना है। तो काफ़ी अच्छा दोस्त है। और फ्रेंड्स वैसे भी जालिम जमाना है तो क्या फ़र्क पड़ता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं इसको थोड़े कॉर्नर काट के मुझे इसकी थोड़ी पत्ती टाइप इसकी शीट बना लेनी है, जिससे मैं इन दोनों के यहाँ पर होल्डर बना सकूँ। तो देख सकते हो इनको तो आपको काम में नहीं लेने और आपको लेना चाहो तो आप ले सकते हो, लेकिन फ्रेंड्स मेरे हिसाब से ये वर्क नहीं करने वाले। मोटर का लोड भी इस पर होना है और दोस्तों जो हमारी क्योंकि प्लास्टिक है वो थोड़ा फ्लेक्सिबल होती है तो वो इस पर नहीं रुक पाएगी, वो निकल जाएंगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैं इसकी दो शीट बना ली है। अब दोनों मोटर को फिलहाल मैं लेकर इस तरीके से यहाँ पर मैं इन्हें, तो पहला फ्रेंड थोड़ी सी धुन से लीजिए, मेरे पर ये भी टैलेंट आता है। हाँ I hope मैंने आपको एक अपना और टैलेंट दिखा दिया। मैं ढोलक भी बजा लेता हूँ, आदमी वैसे भी फ्री टाइम करता भी गया घर पर, तो मैंने सोचा कि ढोलक ही बना लें। तो देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं इसका होल्डर बना लिया है और मोटर को इस तरह से हम रोकेंगे। अब यहाँ पर मैं इसको होल्ड कर देता हूँ, ये अच्छी तरीके से काम करेगा। तो क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर यकीन मानिए चार इसमें स्क्रू लग जाएंगे और ये आगे से पीछे पूरी बॉडी इसके यहाँ पर होल्ड रहेगी, तो इससे हमारा जो अच्छे तरह से वर्क करेगा और निकलेगा नहीं। अब आप फ्रेंड्स यहाँ पर ऐसा लगा तो दोगे, अब आपको यहाँ भी एक प्रॉब्लम आएगी। क्या है कि समर भाई कितनी प्रॉब्लम लेगा आएगा मेरे दोस्तों। दोस्तों क्योंकि जो बंदा बनाता है उसको जो प्रॉब्लम आती है, और आप जानते हो अच्छी तरह मैं बनाने के साथ फ्रेंड्स अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करता हूँ, तो इसलिए कहता हूँ फ्रेंड्स प्लीज़ video पूरी देखा कीजिए। तो यहाँ पर कुछ नट बोल्ट है, मैं निकाल लेता हूँ। आप देख सकते हो तो काफ़ी यानी हाफ इंच का है, तो ये भी आप लगा सकते हो, लगभग एक डेढ़ सूत का है, लेकिन फिर इससे छोटा पतला होता है, आप इसे भी लगा सकते हो। यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि यहाँ पर हम चार नट बोल्ट लगाने वाले हैं। अब यहाँ तो फ्रेंड्स एक मोटर तो यहाँ मैं लगा दूंगा जो कि बहुत ईजिली लग जाएगा। प्रॉब्लम आएगी फ्रेंड्स आपको दूसरे यानी जो सेकंड मोटर उसे इंस्टॉल करने में। तो देख सकते हो यहाँ पर लगा लिया है, लेकिन फ्रेंड्स सेकंड मोटर मैंने यहाँ नहीं लगाया क्योंकि यहाँ पर ड्रिल करने में मुझे काफ़ी प्रॉब्लम आती है होल करने पर, तो मैंने इसके पीछे लगा दिया है, आप देख सकते हो। और यकीन मानिए मेरे दोस्त ये बहुत अच्छा वर्क कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। जो हमारे बड़े वाले व्हील हैं, जो बड़े वाले इसके पहिए हैं कार के, उनसे काफ़ी यानी कि अंदर है तो बिल्कुल भी टच नहीं होने वाला ज़मीन पर। अगर काफ़ी बच्चे से भारी बैठ भी है तब भी टच नहीं होगा, क्योंकि ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि बीच में गैप बहुत है, तो हमारा मोटर बिल्कुल भी टच नहीं होगा। चलिए फ्रेंड्स अपने बैटरी पर चलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको यही बैटरी यूज़ करनी है जो कि सात एम्पेयर के बारह वोल्ट की। तो फिलहाल मेरे पास ये बैटरी खराब है, मैं यूज़ नहीं कर रहा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं अट्ठारह छः सौ पचास laptop की बैटरी यूज़ कर रहा हूँ, वही बारह ट्वेल्व। वाओ, यानी कि बैकअप बहुत ज़्यादा मिलने वाला है मेरे दोस्त। हम्म। तो फ्रेंड्स आप देखते हो यहाँ पर नेगेटिव है तीनों बैटरी का और इसका पॉजिटिव है। ध्यान से इनके थोड़े कनेक्शन देख लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स वैसे मैं आपको डायग्राम भी दूंगा, मेरा काम आपको अच्छी तरह से समझाना। तो देख सकते फ्रेंड्स इन तीनों बैटरी को मैं सीरीज में लगाने वाला हूँ, जिससे दोस्तों हमें यहाँ बारह वोल्ट मिल सके। तो इसका पॉजिटिव, नेगेटिव और पॉजिटिव तीन इस तरीके से हैं, और ये नेगेटिव, पॉजिटिव और नेगेटिव। तो यहाँ पर हम तीनों का कनेक्शन अच्छी तरह से कर लेंगे। देखिए नेगेटिव है और यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव मैंने टच कर दिया आपस में, और इसी तरीके से पॉजिटिव और नेगेटिव यहाँ पर टच कर दिए हैं। और फ्रेंड्स ये नेगेटिव है और इसका जो आप देख सकते हो ये इसका पॉजिटिव है, यानी कि तीनों बैटरी को जो फुल चार्ज है, फुल चार्ज पर 4.2 अप्रॉक्स यानी कि सवा चार वोल्ट का अप्रॉक्स हमें वोल्ट देती हैं। तो फ्रेंड्स ये अप्रॉक्स हमारी बारह वोल्ट देंगी, लेकिन ऐसा करने से हमारे वोल्ट तो नहीं बढ़ेंगे चारों बैटरी को कनेक्ट करने पर, लेकिन फ्रेंड्स हमारे एम्पेयर इंक्रीज हो जाएंगे, क्योंकि हमें एम्पेयर ही चाहिए, क्योंकि एम्पेयर ही पावर होती है। तो आप देखिए यहाँ पर नेगेटिव आपस में टच कर दिया मैंने और यहाँ पर पॉजिटिव टच कर दिए हैं। तो फ्रेंड्स इससे क्या होगा, हमारा मोटर अच्छी तरह से लोड ले पाएगा, रन कर पाएगा। तो यहाँ पर मैं सारे जो पॉजिटिव वायर है उनको भी आपस में कनेक्ट करता हूँ, जिससे हमारे बैटरी के एम्पेयर इंक्रीज हो जाए। आप ये वाली बैटरी मत यूज़ कीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड इसके अंदर बी एम एस यानी कि बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम भी लगाना होता है, तभी अच्छे से चार्ज हो पाती है और डाउन हो पाती है, यानी कि इसकी बैटरी लाइफ काफ़ी बढ़ जाती है, वरना सिंपल तरीके से चार्ज नहीं होती है, खराब हो जाएंगी बहुत जल्दी। तो फ्रेंड्स इसलिए मैं कहता हूँ आप वो वाली बैटरी यूज़ कीजिए जो कि यू पी एस की होती है, सात साढ़े सात एम्पेयर की होती है। तो इसका वोल्टेज दिखाता हूँ आपको लाइव। देख सकते हो फ्रेंड्स साढ़े बारह का अप्रॉक्स वोल्टेज आउटपुट निकाल रहा है, क्योंकि सारी बैटरी अभी फिलहाल फुल चार्ज मैंने की है। तो चलिए अब मोटर की वायरिंग पर आते हैं, जो कि काफ़ी सिंपल है, आप देखते रहिए। तो दोस्तों मैं आपको एक वायर दिखाता हूँ जिसे रेनबो वायर कहते हैं। ये काफ़ी लो क्वालिटी का वायर आता है, तो फिलहाल यहाँ पर मैं यूज़ नहीं करूँगा, आप भी अच्छा वायर यूज़ करें जिससे कि हमारा मोटर अच्छे से करंट ले सके और अच्छे से रन भी कर सके। तो आप देख सकते हो, सॉरी फ्रेंड्स अभी फिलहाल लॉकडाउन चल रहा है, तो फिलहाल मैं काले का बंडल लिया था, ब्लैक का बंडल लिया था। ये काफ़ी अच्छा वायर है, हाफ एम्पियर में है, ये काफ़ी अच्छा वर्क करेगा यहाँ पर। तो मैं फिलहाल यहाँ पर सारा वायर ब्लैक यूज़ करूँगा। थोड़ा कनेक्शन आप थोड़ा ध्यान से देखोगे तो आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, मोटर पर एक लाल यानी कि रेड कलर का डॉट होता है दोनों पिनों में, तो रेड रेड यानी कि दोनों मोटर को जो रेड है यानी कि जो पॉजिटिव आपको एक साथ कनेक्ट कर देने हैं और दोनों को जो नेगेटिव है वो आपको एक साथ कनेक्ट कर देने हैं। दोनों मोटर को फ्रेंड्स आपको पैरेलल में कनेक्ट करना है और बैटरी तो मैंने आपको पहले बता दिया था। तो दोनों वायर को मैंने अच्छी तरह से लगा दिया, यानी कि इस मोटर के और दोनों मोटर के दोनों को आपको वायर एक साथ कनेक्ट कर लेने हैं। तो देखिए चार वायर मैंने ले लिए हैं। अब क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर सारे जो वायर हैं ब्लैक कलर के हैं, तो मैं ये टेप लगा दूँ जो कि मेडिकल टेप होती है, जिससे मुझे अंदाजा है कि ये बैटरी के हैं और ये मोटर के हैं। तो फिलहाल जो वायर है जो मैंने टेप लगाया है वो फ्रेंड्स मैं बैटरी के ले रहा हूँ, और जो मैंने जिन पर टेप नहीं लगाया वो फ्रेंड्स मैं ले रहा हूँ मोटर के वायर। तो कनेक्शन यहाँ पर भी आपको काफ़ी ईजी लगेंगे I hope. तो आप देख सकते हो ये दोनों जो वायर हैं जो कि टेप वाले हैं और जो हमारे बिना टेप के हैं, तो जो बिना टेप के इन्हें मैं लगाता हूँ सीधा मोटर पे। तो यहाँ तक तो फ्रेंड्स सिंपल वायर है, आपको ज़्यादा नहीं करना, मोटर के दोनों कनेक्शन जोड़ दे हैं अब यहाँ पर बैटरी पर आते हैं। तो बैटरी के बारे में आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर नेगेटिव और पॉजिटिव मैंने आपको पहले बता देता है बैटरी का, तो उसी तरीके से अभी फिलहाल यहाँ पर बैटरी के बारे में लगा देता हूँ। तो देखिए एक बार तो मैं डायरेक्ट लगा दिया बैटरी पर और दूसरा बार लगा दिया फ्रेंड्स हमने नेगेटिव पर। तो अभी दोस्तों हमें इसका बैक यानी कि हमें आगे यानी कि फॉरवर्ड और रिवर्स में चलाना है, तो उसके लिए हम यहाँ पर सिस्टम लगा रहे हैं, यानी कि इसका रिमोट हम बनाएंगे अभी। तो यहाँ पर मैं जो डबल साइड टेप होती है उससे अच्छी तरह से चिपका दूंगा और प्लास्टिक बहुत अच्छी तरह से चिपक भी जाती है। तो यहाँ से जल्दी से मैं हटा लेता हूँ और इसे अंदर लगाता हूँ। तो आप इन बैटरी को यूज़ ना करके एक साथ ही सिंपल बैटरी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि फ्रेंड्स वो चार्जिंग करने में बहुत दिक्कत नहीं करती। जो lithium ion यानी कि laptop की बैटरी होती है, इनको बिल्कुल एक्यूरेट चार्जिंग देनी होती है, ठीक है। तो आप वो वाली बैटरी यूज़ कर सकते हो जो कि सिंपल चार्ज से चार्ज हो जाएगी। तो देख सकते हो हमारा वायर खींचे नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने केबल टाई लगा दिया है, अब वायर अच्छी तरह से हो चुका है, लेकिन अभी हमारा वायर बिल्कुल यानी कि बिल्कुल भी हमारे गियर के अंदर ना फंसे, तो इसके लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर पेपर टेप लगा दिया है। अब यहाँ पर वायर अच्छी तरह फिक्स हो चुके हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड अभी मैं आपको चला के दिखाऊंगा कैसा हमारा वर्क कर रहा है। तो यहाँ पर हमारा वायर अच्छी तरह से लग चुका है और दोनों वायर फ्रेंड्स हमारे बैटरी निकल चुके हैं। अब आते हैं दोस्तों इसके रिमोट पर, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको बनाना जरूर है। तो यहाँ पर मैंने एमडीएफ बोर्ड ले लिया है जो कि थ्री एम एम approx है, और यहाँ पर मैं छोटा सा, जितना छोटा हो सके फ्रेंड उतना छोटा मैंने बनाने की यूज़ की है। और आप देखते हैं D P D T switch है जो कि ऑन ऑफ एंड ऑन का काम करता है। तो ये D P D T switch six pin का है, काफ़ी ईजिली मार्केट में आपको पंद्रह बीस रुपये का मिल जाएगा, जो कि रिवर्स एंड फॉरवर्ड चलाना आपको काम आने वाला है। तो जल्दी से मैं जो कि फेविकॉल से चिपका लूँगा और मैंने इस तरह फिक्स कर लिया है। फ्रेंड्स फिलहाल मैं तो वायरलेस नहीं बना रहा, अगर आपको वायरलेस बनवानी है तो नीचे मुझे कमेंट से कमेंट कीजिए, मैं जल्दी से वायरलेस बना दूंगा। जो भी नेक्स्ट जल्दी में जल्दी प्रोजेक्ट यानी कि वीडियो बनाऊंगा मैं उसमें आपको वायरलेस बनाकर दे दूंगा। तो चलिए अब इसके कनेक्शन पर चलते हैं। वैसे फ्रेंड्स आप सिंपल यानी कि ऑन स्विच लगा सकते थे, जिससे क्या होता है सिर्फ हमारी फॉरवर्ड में जाती है हमारी जो कार थी, लेकिन फ्रेंड्स मैंने सोचा क्यों ना से रिवर्स और फॉरवर्ड में दोनों जगह किया जाए, इतना तो हो ही सकता है। तो आप देखते हैं इसके कनेक्शन बहुत सिंपल है। यहाँ पर मैंने एक्स टाइप के कनेक्शन कर लिए हैं। आप एक्स टाइप कनेक्शन कैसे मैं आपको वीडियो बता दूंगा, मेरे तो वीडियो देखते रहिए। वैसे video में आपको स्टेप बाय स्टेप बताता रहता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर किस तरह कनेक्शन के मैं आपको थोड़ा भी दिखा देता हूँ करीब से। तो आप देखते हैं फ्रेंड्स ये वाला जो कनेक्शन है ये सीधा मैंने यहाँ लगा दिया है और इसके जो अपोजिट दूसरा कनेक्शन वो यहाँ पर मैंने ये लगा दिया है। तो काफ़ी सिंपल कनेक्शन है। अब फ्रेंड्स मोटर के वायर मैंने ले लिए हैं और दो पिन लेफ्ट है बीच की, तो यहाँ पर मोटर के वायर लगा दूंगा। आप कहोगे समय इसमें नेगेटिव पॉजिटिव क्या है मेरे भाई, तो नेगेटिव पॉजिटिव ध्यान आपको नहीं देनी। अगर स्विच फ्रेंड्स आपका अगर सपोज कीजिए आपको वायर उल्टे लग गए तो आपको मोटर पर सिर्फ डायरेक्शन पर फर्क पड़ेगा। तो ये दोनों मोटर के वायर हैं, आप यहाँ लगा दीजिए चाहे इसके नीचे लगा दीजिए, यहाँ लगा दीजिए चाहे यहाँ पर दोनों लगा दीजिए नीचे के साइड में। तो यहाँ पर फिलहाल मैं दोनों लगा दूंगा। तो सपोज कीजिए अगर आपको वायर थोड़े उल्टे लग जाते हैं बैटरी के या मोटर के, तो अगर आप स्विच को आगे करोगे तो उससे कुछ होगा कुछ नहीं फ्रेंड्स, सिर्फ आपका जो मोटर की डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो आपको कनेक्शन की टेंशन नहीं लेनी। अगर आपकी डायरेक्शन चेंज हो जाए मोटर की तो आप इसके मोटर यानी कि दोनों वायर है वो चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो आपके यहाँ पर यानी कि जो मोटर के आपकी डायरेक्शन है वो अच्छी तरह से ठीक हो जाएगी। तो चलिए यहाँ पर मैं केबल टाई लगाकर फेविकोल लगाकर जल्दी से इसे बंद कर देता हूँ। वैसे फ्रेंड्स मैं काफ़ी स्पीड से वीडियो बनाता हूँ, मैं आपको बिल्कुल ही बोर नहीं होने देता। मैं खुद चाहता हूँ दोस्तों कि आपका टाइम भी बचे और मेरा टाइम भी बचे, क्योंकि टाइम फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा कीमती है।
अब आप देख सकते हो यहाँ पर हर चीज़ फ्रेंड्स फिक्स हो चुकी। अब इसकी चार्जिंग पॉइंट पाते हैं। तो यहाँ पर मैंने dc socket ले लिया है, जो कि पाँच रुपये का आपको इलेक्ट्रॉनिक कंपनी शॉप पर ईजिली मिल जाएगा सारी चीज़ें ये। तो यहाँ पर मैंने फिक्स कर दिया, उसमें मैं एक led भी लगाने वाला हूँ, जो कि चार्जिंग स्टेटस बताएगी आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने दो वायर ले ली है। यहाँ पर भी आपको अच्छे से थोड़े हैवी वायर ले लेने हैं। फिलहाल मेरे पास वायर की शॉर्ट है, एक कलर का ही वायर है, तो मैं नहीं चाहता फ्रेंड्स कि आप सारे ब्लैक वायर देखें। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा वायर कलर चेंज कर दिया है और फिलहाल नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वायर मैंने लगा दिए हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स हमें एक डायोड की जरूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पर मैं डायोड किस तरह से लगाने वाला हूँ, I N four double zero seven diode में लिया है। इसका ये वर्क है दोस्तों, पहले आपको इसके कनेक्शन दिखाता हूँ। जो सिल्वर कलर की लाइन है यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको वायर कनेक्ट कर देना है, पॉजिटिव या नेगेटिव कोई भी एक वायर लगा दीजिए। तो फिलहाल मैंने पॉजिटिव यानी कि बैटरी के पॉजिटिव वायर पर एक यहाँ पर डायोड लगा दिया सिल्वर कलर की लाइन की तरफ से, और ये नेगेटिव है। तो इसको मैं डायरेक्ट जो कि मैंने dc socket इसके अंदर लगाया था वो मैं इसके अंदर लगा देता हूँ। तो जो मिड वाला होता है dc socket का, उसका पॉइंट जो यहाँ पर एक नीडल टाइप का होती है अंदर से, वो इसका पॉजिटिव होता है सॉकेट का, और बाकी फ्रेंड्स वो इसका नेगेटिव होता है। अब आते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस पर। तो यहाँ पर जब चार्जिंग होगी तो आपको पता भी लगनी चाहिए कि फ्रेंड्स ये चार्ज हो रहा है नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने वन के का रेजिस्टेंस ऐड कर दिया है। इससे बेनिफिट होगा क्योंकि फ्रेंड्स हमारी जो led है वो डेढ़ वोल्ट की अप्रॉक्स होती है या दो वोल्ट से चलती है, तो हमारी फ्यूज हो जाएगी, वो हमारी फ्यूज ना हो इसके लिए मैंने वन के का रेजिस्टेंस लगा दिया है। और डायोड इसने लगाया है जिससे फ्रेंड्स हमारी पावर रिवर्स में ना जाए led में। तो led जब भी चले हमारी जब ये चार्ज हो, तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैं रेजिस्टेंस का कनेक्शन यहाँ कर दिया है और दूसरी तरफ डायोड कनेक्शन है। तो इससे क्या होगा, हमारी बैटरी की पावर हमारे led के अंदर नहीं जाएगी क्योंकि पावर रिवर्स में नहीं जाएगी। जैसे ही फ्रेंड्स ये चार्ज होगा, चलिए आपको चार्ज करके दिखा देता हूँ, तभी हमारी led ब्राइट होगी। तो देख सकते हो यहाँ पर हमारी led अच्छी तरह से वर्क कर रही है और जो हमारी बैटरी वो अच्छी तरह से चल रही है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों ये बैटरी यूज ना करके आप लीड एसिड बैटरी या ड्राई बैटरी दोनों से कोई बैटरी यूज कर सकते हो, वो भी चार्जिंग बहुत आसानी से हो जाती है। इसमें आपको काफ़ी यानी कि बीएमएस लगाना होगा जो कि काफ़ी कॉस्टली पड़ जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स डायग्राम आपको दिखा देता हूँ किस तरह से इसके कनेक्शन हमने किए हैं। तो एक डायग्राम है, वीडियो पॉज करके आप डायग्राम देख सकते हो, वरना वीडियो फ्रेंड्स काफ़ी लंबी पहले ही हो चुकी है और लंबी हो जाती है। तो मेरे दोस्त लगभग हमारी electric car कंप्लीट हो चुकी है। चलिए अब इसका एक डेमो देख लेते हैं कितने वर्क करती है, क्योंकि फॉरवर्ड और रिवर्स दोनों का ऑप्शन के अंदर दिया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स पहले मैं आपको इसका फॉरवर्ड ऑप्शन चला के दिखाता हूँ। तो देखिए काफ़ी हाई स्पीड, क्योंकि फिलहाल ये फ्री है, कोई इस पर लोड नहीं है। और फ्रेंड्स इसका रिवर्स ऑप्शन चल रहा है, तो यानी कि अच्छी तरह से दोनों साइड हमें रन कर रही है। अब फ्रेंड्स मैं आपको पहले से नीचे से भी रन करके दिखाऊं कैसे इसके मोटर वर्क कर रहे हैं। तो देख सकते हो काफ़ी हाई स्पीड चल रही है क्योंकि फिलहाल ये फ्री है तो काफ़ी अच्छी तरह से रन करेगी। अब मैं इस पर आपको लोड डाल के दूंगा। फ्रेंड्स अभी जल्दी में ही यूट्यूब की एक पॉलिसी आई है कि बच्चों के लिए अलग कंटेंट बनता है, क्योंकि मैं बच्चों के लिए कंटेंट नहीं बनाता तो मैं वीडियो बच्चों को नहीं दिखा पाऊंगा। ये वीडियो बड़ों के लिए है क्योंकि फ्रेंड्स अभी से बच्चे तो नहीं बना पाएंगे, बड़े ही बना पाएंगे। तो फिलहाल दोस्तों बच्चे के अंदर दस या पंद्रह किलो वेट हम मान लेकर चलते हैं। तो दोस्तों उतने ही वजन के मैं आपको गमले जो आप देख सकते हो यहाँ पर मैं रख के दिखाऊंगा। पोट जो है ये एक सीमेंट का है, एक मिट्टी का है। तो इसके अंदर फ्रेंड दस बारह किलो वेट है, इसके अंदर सात आठ किलो का वेट होता है। तो मैं दोनों के यहाँ पर रख के दिखाऊंगा, तब आपको यकीन हो जाएगा कि हाँ, क्योंकि बच्चे के अंदर approx टेन से लेकर फिफ्टीन के अप्रॉक्स यानी बिटवीन होता है वेट होता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैं ऐसा आपको चला के दिखाऊंगा। तो फिलहाल यहाँ पर छः सात किलो का जो गमला है, क्योंकि हल्का है पोट, तो मैं ऐसा चला के फॉरवर्ड देख सकते हो।
लेकिन फ्रेंड्स अभी सुर्खी में थोड़ा सा जो गमला ये हटाया मैं इसे हटा देता हूँ। अब मैं इसे चला के दिखाता हूँ कितने अच्छी तरह से रन करता है, क्योंकि फ्रेंड्स आप अच्छी तरह जानते हैं मैंने इसके अंदर गियर लगा दिया और दो मोटर इसके अंदर लगे हैं जो कि काफ़ी वेट ले जाएंगे। और देखते तो काफ़ी अच्छी स्पीड है क्योंकि अभी फ्री नहीं घूम रहा। तो अभी मैं आपको फ्रेंड्स दोनों जो कि पोर्ट हैं, दोनों जो गमले हैं वो रख कर दिखाऊंगा। तो ये फॉरवर्ड और रिवर्स दोनों बहुत अच्छी तरह चल रही है, मुझे इतना भरोसा नहीं था कि चल जाएगी। तो देखिए फ्रेंड इसके लोड से हमारी जो कार है वो भी पिचक चुकी है जो कि प्लास्टिक में है और लगभग 10 से 12 किलो इसके अंदर वेट है और हो सकता है ज़्यादा होगा फ्रेंड्स। और हमारा जो दूसरा पोर्ट है मैं वो भी आपको रख के दिखाऊंगा। तो आप देखते हो स्पीड नॉर्मल है, ज़्यादा फास्ट स्पीड नहीं है। और यानी कि फॉरवर्ड और रिवर्स दोनों बहुत अच्छी तरह से हमारा रन कर रहा है। तो फ्रेंड्स ये बारह किलो का पोर्ट हो गया। अब मैं आपको उसका दूसरा पोर्ट जो मट्टे का वो भी आपको रख के दिखाऊँ, सबको यकीन हो जाए हाँ कि वर्क कर रही है। तो लगभग फ्रेंड्स अट्ठारह उन्नीस किलो वेट हो चुका है हमारी कार पर। तो देख सकते हो कोई प्रॉब्लम हमें फेस नहीं करनी पड़ी है। अगर आपके बच्चे का बीस किलो तक का वेट है तो आप इसे बना सकते हो फ्रेंड्स, क्योंकि इससे ऊपर बच्चों को बच्चा कार नहीं चलाएगा। और अगर आपको बनाना ही है तो आप ज़्यादा मोटर लगा लीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स चल तो जाएगा लेकिन उठने में थोड़ा लोड लेगा। आपको अगर लगता है कि 20 किलो से ऊपर बच्चे का वेट है तो ये चल तो जाएगा, लेकिन दोस्तों थोड़ा वेट ले यानी कि थोड़ा लोड लेगा चलते में। तो फ्रेंड्स I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ऑल पर। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, मेरा फेसबुक पे लाइक कर सकते हो फ्रेंड, उस पर मैं वीडियो डालते रहता हूँ। तो दोस्तों प्लीज़ अपना वैल्यूएबल अपना फीडबैक जोड़ दीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है और जल्दी मैं रिमोट वाली वीडियो लाऊँ तो आप मुझे कमेंट से कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you so much friend, जल्दी मिलते हैं, बाय बाय।